So now mister Aditya Kapoor हम सब के लिए एक गाना गाएंगे।
Thank you, thank you. ठीक है, तो गाना प्ले किया जाए प्लीज।
और जैसा आदित्य ने कहा वैसे जाने मन जाने मन गाना प्ले किया जाता है और अब Jhanak के साथ वो अपना duet dance cum song start करता है। और जहां अब भी अनी के सामने Jhanak को संकोच हो रहा है, वहीं एक्टिंग भी तो करनी पड़ेगी आदित्य संग। आखिर महफिल सजी है और सभी झूम रहे हैं इन दोनों के गाने पर, जहां दो नयन चोर तो नहीं है सजन। पर देखने वाले की नजरिया ही होती है कि वो किसको चोर और किसको साहूकार समझता है। जहां आदित्य Jhanak के साथ अब अनी के सामने जानबूझकर अपने और Jhanak के रिश्ते को एक नए नाम देने की कोशिश कर रहा है, ताकि शायद अनी को कुछ तो एहसास हो कि वो क्या गुमा दिया अपने अहंकार और झूठी कस्मों के बीच। जहां अनी और Jhanak हर एक पल को करते हैं याद जो उन्होंने साथ बिताया था, वो लम्हे कहाँ चले गए। पर आदित्य झूम रहा है Jhanak के साथ अभी तो, और Jhanak उसके इतनी करीब है तो जलन तो होगी ही अनी को। और शायद आदित्य भी यही चाहता है कि Jhanak अब इतनी ऊंची उड़ान भरे कि अनी और उसके लोग एक दिन इस Jhanak के लिए तड़प उठे। और अनी से अब ना तो डांस देखा जा रहा है और ना ही आदित्य और Jhanak को एक साथ इतने पास। पर ऐसा लगता है जैसे गीत के बोल के साथ साथ Jhanak अनी से ही सवाल कर रही है कि जाने मन जाने मन मेरे दो नयन चोर नहीं सजन, तुमसे ही खोया होगा कहीं तुम्हारा मन जाने मन। पर अनी के पास अब कोई जवाब नहीं। और अब तालियों के साथ खत्म होता है ये गीत जो है खास आदित्य की पेशकश Jhanak के साथ।
Thank you.
क्या जबरदस्त गाना गाया आप दोनों ने। Thank you so much.
Thank you, thank you.
Please सब लोग कुछ स्नैक्स खा लीजिए, उसके बाद मिलते हैं।
और अब जहां सामने से चल के जाती है Jhanak उनके जो शायद उसके अपने थे भी या नहीं, उसे नहीं पता। और अब जहां स्नैक्स ले रहे हैं सब, वहीं
Jhanak,
जी गुरुजी।
खाना काफी अच्छा है, अच्छे से खाना।
जी गुरुजी, क्या हुआ, सब ठीक है ना?
नहीं नहीं, सब ठीक है। तो तुम घर पर नहीं हो ना, तो घर काफी सूना सूना हो गया अभी। वैसे भी बहन तो पराया धन होती है, एक न एक दिन उसे जाना ही होता है। और जब वो दिन आता है तो सीने पर पत्थर रख के उसे विदा करना पड़ता है।
गुरुजी।
मेरे काफी स्टूडेंट्स आए गए, मेरे साथ रहे, लेकिन तुम जैसा अपनापन मुझे किसी के साथ नहीं लगा Jhanak.
और ये रुद्र प्रताप की ही महानता है कि जो अब भी Jhanak से कि उसके हार की वजह का एक सवाल नहीं किए हैं। उसे पता है कि Jhanak जो कुछ भी कर रही है उसके पीछे कोई वजह तो है, ट्रॉफी भी हारने का।
काश मैं तुमसे कह पाता कि अपने भाई के घर पे कुछ दिन और रुक जाओ, लेकिन मैं जानता हूं कि तुम्हारे जाने का वक्त हो गया है। खूब आगे बढ़ो, तुम्हें दुनिया देखनी है अब। हाँ, लेकिन एक बात याद रखना कि ये घर सिर्फ मेरा नहीं, तुम्हारा भी है। मुंबई में रहो या दुनिया के किसी भी कोने में रहते रहते मेरी याद आए तो बेझिझक चली आना। मेरे घर के दरवाजे तुम्हारे लिए हमेशा हमेशा के लिए खुले हैं, ये वादा है मेरा। समझ गई तुम?
गुरुजी।
मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है।
और वाकई में आज रुद्र प्रताप Jhanak को एक ऐसा सीख दिया है और इतना अपनापन दिया है जिसे शायद वो याद तो रखेगी। एक वही तो है जिन्होंने Jhanak को अपनाया है बिना कोई स्वार्थ के।
कभी भी मेरी याद आए तो एक कॉल कर देना, मैं हाजिर हो जाऊंगा। और हाँ Jhanak, मैं सिर्फ तुम्हारा गुरुजी नहीं, अब मुझे अपना बड़ा भाई समझो।
जी गुरुजी, पता नहीं कभी जिंदगी में आपके किए हुए एहसानों की कीमत चुका पाऊंगी या नहीं, लेकिन जब से मुंबई आई ना, गुरुजी का आपका विश्वास ही था जो इस मुकाम तक पहुंच पाई हूँ। यहाँ सबसे इतनी इज्जत मिली है मुझे। गुरुजी thank you.
खुश रहो तुम, खूब तरक्की करो।
खाना खा लो अच्छे से, मैं मिलता हूं तुम्हें।
और अब जहां रुद्र प्रताप अपना फर्ज निभाए हैं Jhanak के प्रति, एक अनजान शहर में एक अजनबी लड़की के लिए इतना प्यार और सम्मान, धन्य हो गई Jhanak ऐसे गुरु पाकर। और अब अपने ही सोच में डूबी Jhanak आगे बढ़ती है, पर वो अनी को नहीं देखती जहां अब।
What the hell, Jhanak? देख के नहीं चल सकती तुम?
सॉरी सर जी, गलती से।
हाँ गलती होगी ना, क्योंकि अब तुम्हारी आंखें सिर्फ आदित्य कपूर को देखती हैं।
तो बात ये है, असली मुद्दा तो आदित्य कपूर है।
ये क्या किया तुमने? क्या किया ये?
सर जी मैं आ रही थी, मैंने आपको देखा नहीं।
यही तो प्रॉब्लम है ना, मैं तुम्हें दिखा क्यों नहीं?
और अब अनी के मुंह से सच बाहर आ ही गया, उसे बर्दाश्त नहीं हो रहा आदित्य और Jhanak का करीब होना। ये क्यों नहीं देखती Jhanak? और आज भरे सभा में अनी Jhanak की बेइज्जती इस कदर कर देता है, पर इस गुस्से में कहीं एक अपनापन भी झलक ही गया जो Jhanak को चौंकाता है। पर अब इसका खामियाजा कौन भुगतेगा, Jhanak या अनी? आखिर हर वक्त Jhanak की बेइज्जती करने का हक किसने दिया है अनी को और बाकी लोगों को भी? आप भी कमेंट करके बताइएगा यही Complete Bollywood के कमेंट सेक्शन में, जहां सच तो अब अनी के जुबां पर आ ही चुकी है कि उसे इस वक्त कौन कांटे की तरह चुभ रहा है और क्यों। हाल खराब है भाई जनाब का। अब देखते रहिए और बने रहिए हमारे साथ ही Jhanak की सारी अपडेट्स के लिए यही Complete Bollywood पर।